पाँच हजार तीन सौ तिरानवे करोड़। दोस्तों, ये टोटल है प्रभास की आखिरी की दस फिल्मों का। ये इतने बड़े नंबर्स हैं कि आप यकीन मानिए इस आंकड़े के आसपास भी इंडिया का कोई दूसरा सुपरस्टार फॉल नहीं करता। शायद यही वजह है कि प्रभास एक ट्रूली pan India superstar हैं, जिनकी फिल्में नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट और मिडिल सेंटर से लेकर ओवरसीज मार्केट में फिनोमिनल बिजनेस करने लगी हैं। दोस्तों, आज हम अपने इस वीडियो में प्रभास की लास्ट दस फिल्मों की कमाई बताकर आपको शॉक करने वाले हैं, मगर उससे पहले आपके लिए टास्क ये है कि आप नीचे कमेंट सेक्शन में किसी दूसरे एक्टर का नाम मेंशन करें जो कि प्रभास के क्लोज हो या फिर सेकंड पोजीशन पर फॉल करता हो। दोस्तों, आज की तारीख में प्रभास एक ऐसे स्टार फेस बन चुके हैं जिनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर चले या ना चलें, लेकिन इनकी फिल्में ओपनिंग बहुत ही ज़बरदस्त लेती हैं। बाहुबली ने प्रभास को इंडिया का सबसे बैंकेबल फेस बना दिया है, इतना कि आईएमडीबी के अकॉर्डिंग इंडिया में सबसे ज़्यादा ओपनिंग पाने वाली दस फिल्मों में पाँच फिल्में केवल प्रभास की ही हैं, जो कि इनके stardom को बहुत अच्छे से डिफाइन करती है। प्रभास के कैरियर पर अगर ध्यान दें तो छत्रपति के बाद इनके कैरियर में मेजर डाउनफॉल आया था और बैक टू बैक इनकी कई लैंडमार्क फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। हालांकि साल दो हज़ार दस में रिलीज हुई डार्लिंग से प्रभास ने एक डिसेंट सा कमबैक कर लिया था। बहरहाल प्रभास के कैरियर की लास्ट से दसवीं फिल्म है साल दो हज़ार ग्यारह में रिलीज हुई मिस्टर परफेक्ट। इस फिल्म में भी प्रभास के अपोजिट काजल अग्रवाल को मेन एक्ट्रेस के तौर पर कास्ट किया गया, जो कि एक्चुअली प्रभास के लिए काफ़ी लकी साबित हुई। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रही, जिसने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर अट्ठाईस करोड़ की कमाई करके दिखाई। इसके बाद प्रभास की लास्ट से नाइन्थ फिल्म है रिबेल। दोस्तों, इस फिल्म को राघव लॉरेंस ने डायरेक्ट किया। ये उस टाइम पीरियड की बात है जब प्रभास की फिल्में मैक्सिमम तीस से चालीस करोड़ तक ही सीमित रहती थी और प्रभास इतने बड़े बैंकेबल फेस नहीं थे। रिबेल ने बॉक्स ऑफिस पर सत्ताईस करोड़ पचास लाख की कमाई करी, जो कि एक एवरेज ग्रॉसर साबित हुई। इसके बाद प्रभास को दिग्गज डायरेक्टर एस एस राजामौली का साथ मिला और इन्होंने अपने कैरियर के पाँच साल सिर्फ राजामौली को देने का डिसीजन लिया। हालांकि विद द परमिशन प्रभास ने मिर्ची नाम की फिल्म में काम किया। ये प्रभास की लास्ट से आठवीं फिल्म थी। मिर्ची बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज सक्सेसफुल साबित हुई, जो कि प्रभास के कैरियर की हाईएस्ट ग्रॉसर और उस साल की one of the biggest grosser साबित हुई। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सत्तासी करोड़ की कमाई करी। यहाँ तक प्रभास की फिल्में औसतन कमाई करती थीं। इसके बाद प्रभास की फिल्म रिलीज होती है बाहुबली द बिगिनिंग. फिल्म ने प्रभास को इंडस्ट्री का सबसे बैंकेबल हीरो और पैन इंडिया के पहले सुपरस्टार के तौर पर स्टैब्लिश कर दिया। फिल्म ने पैन इंडिया पर साढ़े छह सौ करोड़ की कमाई करके इतिहास रचा। साथ ही साथ इस फिल्म ने साउथ फिल्मों के लिए अपने स्टेट की बाउंड्रीज को लांघने का काम किया। साल दो हज़ार सत्रह में इस फिल्म का sequel Baahubali the conclusion release हुआ। फिल्म ने पहले पार्ट की कंपेयर में तीन गुना ज़्यादा कमाई करके दिखाई। इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक हज़ार आठ सौ दस करोड़ की कमाई करी और ये इंडिया में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई।
फिल्म ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रही और प्रभास की मैसिव फैन फॉलोइंग बढ़ी। प्रभास के पास ढेरों प्रोजेक्ट के ऑफर थे और इस फिल्म की सक्सेस प्रभास की आने वाली फिल्मों की किस्मत सेट कर गई। साल 2019 में टी सीरीज ने प्रभास को लीड रोल में लेकर साढ़े तीन सौ करोड़ की लागत के साथ फिल्म बनाई साहो, जो कि साउथ बेल्ट में तो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, हालांकि हिंदी बेल्ट में इस फिल्म ने अच्छी कमाई करके दिखाई। इसी के चलते इस फिल्म की टोटल कमाई थी 440 करोड़। इसके बाद ऑडियंस की बढ़ती हुई एक्सपेक्टेशन को प्रभास अपनी आने वाली फिल्मों से फुलफिल नहीं कर पाए। कई फिल्मों को ऑडियंस ने सिरे से खारिज कर दिया। उसी में से एक फिल्म थी राधे श्याम। प्रभास ने यहाँ पर अपनी इमेज के टोटली अलग किरदार प्ले करने का डिसीजन लिया। ऑडियंस ने इस फिल्म को पसंद बिल्कुल भी नहीं किया। इसके बावजूद ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 300 करोड़ की कमाई करने में कामयाब साबित हुई। इसके बाद साल 2023 में प्रभास ने ऑडियंस को वो दर्द दिया जिसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। फिल्म थी आदि पुरुष। इसके बाद प्रभास के पोटेंशियल पर सवाल उठने लगा। ऐसा माना गया कि प्रभास अपने stardom को फॉर ग्रांटेड लेने लगे हैं। कोई स्टार अपने फिल्म सिलेक्शन में इतना गलत कैसे हो सकता था। इसके बावजूद इस फिल्म ने साढ़े तीन सौ करोड़ की कमाई करके दिखाई, जो कि एक्चुअल में कई बड़े स्टार्स के लिए आज भी ड्रीम फिगर्स हैं। इस फिल्म के बाद प्रभास के पैन इंडिया stardom पर सवाल उठने लगा। ऐसा माना गया कि प्रभास को बाहुबली से जो सक्सेस मिली थी उस stardom को प्रभास पूरी तरह से खो चुके हैं। हालांकि इसके बाद इनकी एक फिल्म रिलीज होती है सलार पार्ट वन। फिल्म ने अगेन जबरदस्त ओपनिंग ली, जिसने प्रूव किया कि प्रभास की मासेस में तगड़ी फैन फॉलोइंग है। कई डिसअपॉइंटमेंट के बाद ये फिल्म प्रभास के लिए राहत साबित हुई। फिल्म का पोटेंशियल हजार करोड़ का लगाया जा रहा था। प्रभास बैक इन एक्शन अवतार और फिल्म को केजीएफ फिल्म डायरेक्टर प्रशांत नील ने डायरेक्ट किया था। इसी के चलते इस फिल्म से उम्मीदें तो काफी हाई थी। हालांकि इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड में 700 करोड़ की कमाई करके दिखाई, जो कि एक्चुअली अच्छे नंबर्स हैं। फिल्म सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद प्रभास की लेटेस्ट रिलीज फिल्म है कल्कि 2898 AD। ये फिल्म प्रभास की अनदर बेंचमार्क फिल्म साबित होने जा रही है, जिसने प्रभास के stardom को अगेन रीडिफाइन किया है। फिल्म ने साइंस फिक्शन जॉनर में इंडिया में एक माइलस्टोन टच किया है। ये एक्चुअली प्रभास की मैसिव कमबैक फिल्म साबित हुई है। फिल्म अपने सात दिनों में 700 करोड़ की कमाई कर चुकी है। लाइफ टाइम में अगर हम बहुत ही मिनिमम मान के चलें, इसके बाद भी ये फिल्म बड़े आराम से हजार करोड़ की कमाई करने वाली है। इस तरह प्रभास की लास्ट 10 फिल्मों की कमाई पहुंचती है 3,393 करोड़। दोस्तों ये इतने बड़े आंकड़े हैं कि फिलहाल कोई दूसरा एक्टर तो इसके आसपास भी नजर नहीं आता। इसके ऊपर से इनके लाइनअप भी काफ़ी स्ट्रांग है। प्रभास की इसके बाद स्पिरिट, सलार 2, राजा साहब और कल्कि 2898 AD का सीक्वल रिलीज होगा। दोस्तों इन फिल्मों का बॉक्स ऑफिस पोटेंशियल काफ़ी हाई है और आगे आने वाले समय में जब हम प्रभास की लास्ट 10 फिल्मों का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जोड़ेंगे तो मिस्टर परफेक्ट, रिबेल और मिर्ची जैसी फिल्में हटेंगी और ये फिल्में ऐड होंगी। इसके बाद जो बॉक्स ऑफिस फिगर निकल कर आएगा, आप यकीन मानिए उससे बड़ा प्लेयर इंडिया में कोई भी साबित नहीं हो सकता।
स्पिरिट डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म है, जिनकी पिछली फिल्म एनिमल ने 900 करोड़ के करीब कमाई करी थी। बात करें सलार 2 की तो इस फिल्म के पहले पार्ट ने 700 करोड़ की कमाई करी थी, इसलिए इसके सीक्वल से हम मिनिमम 1000 करोड़ तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। वहीं कल्कि 2898 AD तो 1000 करोड़ की फिल्म है ही। इसके बाद इसका सीक्वल किस पैरामीटर्स को सेट करेगा वो तो वक्त ही बताएगा। प्रभास इस समय इंडिया के सबसे बैंकेबल फेस हैं, इसी के चलते प्रभास इस समय सबसे हाई फीस चार्ज करने लगे हैं। खैर, ये रहा प्रभास के ऊपर हमारा आज का स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ नेक्स्ट ऐसा ही सेम वीडियो आप किस एक्टर के ऊपर देखना चाहते हैं इसकी जानकारी भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।